चैप्टर वन क्लास टेंथ जो कि है जैव प्रक्रम, आज इसके बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं। चैप्टर वन एंड class-10 के लिए पहला चैप्टर है जैव प्रक्रम, इसी के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। इसमें पहली बात है कि हम सजीव और निर्जीव में अंतर कैसे बताएंगे। ये तो हम बहुत पहले से जान रहे हैं, फाइव या सिक्स क्लास में आप लोगों ने भी पढ़ा होगा कि सजीव और निर्जीव में क्या अंतर हुआ करता है। मगर चूंकि ये बोर्ड एग्जाम है और हम लोग सिक्स या सेवन क्लास में नहीं पढ़ रहे हैं, इसलिए हमें थोड़ा सा अलग टाइप का आंसर देना होगा। तो हम यहाँ पे क्या आंसर देने वाले हैं कि सजीव और निर्जीव में जो सबसे बड़ा अंतर है वो है अणु का विन्यास। अणुओं का विन्यास, अणुओं का विन्यास का क्या मतलब होता है कि अणु जो है इसमें किस प्रकार से व्यवस्थित है। तो सजीव में जो अणु व्यवस्थित होंगे वो अलग टाइप से होंगे और निर्जीव में जो होंगे वो अलग टाइप से होंगे। तो अगर पूछा जाए सजीव और निर्जीव में क्या अंतर है, तो हमारा पहला आंसर क्या रहेगा कि इसके अणुओं में विन्यास का तरीका अलग-अलग होता है। अणुओं का विन्यास का तरीका का मतलब क्या है कि इसमें अणुओं का स्ट्रक्चर अलग होगा और दूसरे में अणुओं का स्ट्रक्चर अलग होगा। तो ये हो गई सजीव और निर्जीव में अंतर। क्या अंतर होगा? अणु विन्यास। दूसरा है कि जीव द्रव्य क्या होता है। दूसरा क्वेश्चन जो हमारे पास आता है वो जीव द्रव्य क्या होता है। तो इसका आंसर हम क्या देंगे, न्यूक्लियोप्रोटीन, न्यूक्लियोप्रोटीन के अणु अन्य तत्वों के अणु के साथ विशेष रूप से सम्मिलित होकर जीव द्रव्य का निर्माण करते हैं। क्या करते हैं? न्यूक्लियोप्रोटीन के अणु, न्यूक्लियोप्रोटीन के अणु अन्य तत्व के अणुओं के साथ विशेष रूप से सम्मिलित होकर जीव द्रव्य का निर्माण करते हैं। ये जीव द्रव्य क्या है इसके लिए। तीसरा काम है कि जीव द्रव्य क्या है, तो इसमें हम देखते हैं कि जीव द्रव्य में सजीवों का सारा गुण होता है। जितने गुण सजीव में होंगे, जो जो काम सजीव करेगा वो सारा काम कौन करता है? जीव द्रव्य करता है। मतलब हम बोल सकते हैं कि सबसे छोटा सजीव जीव द्रव्य हो जाएगा। मतलब जीव द्रव्य में सजीव का सारा लक्षण मौजूद होगा, सारा गुण मौजूद होगा। किसमें? जीव द्रव्य में। और जीव द्रव्य का निर्माण कैसे होता है? जब न्यूक्लियोप्रोटीन के अणु अन्य तत्वों के अणुओं के साथ विशेष रूप से सम्मिलित होते हैं तो जीव द्रव्य का निर्माण हो जाता है। और जीव द्रव्य में सजीवों का सारा गुण विद्यमान होता है। सजीव में जितने सारे गुण होंगे, सजीव अगर सांस लेता है तो जीव द्रव्य भी सांस लेगा, सजीव अगर प्रजनन कर रहे हैं तो जीव द्रव्य भी प्रजनन करेंगे। मतलब सजीव में जो भी गुण होगा वो सारा गुण किसमें पाया जाएगा? जीव द्रव्य में पाया जाएगा। अगला हम देख रहे हैं चार नंबर कि जीव की रचनात्मक और क्रियात्मक दोनों ही इकाई बोला जाता है कोशिका को। तो यहाँ एक वर्ड आ गया है कोशिका, और बोला गया है रचनात्मक इकाई, जीव की रचनात्मक इकाई। तो रचनात्मक इकाई का मतलब क्या है कि जीव की रचना किस चीज से हुई है। जीवों की रचनात्मक इकाई कहने का मतलब है कि जीवों का रचना किस चीज से हुआ है, जीवों का निर्माण किस चीज से हुआ है। तो अगर हम बोले जाए रचनात्मक इकाई है कोशिका, तो इसका मतलब है जीवों का रचना हुआ है कोशिका से।
चाहे कितना ही बड़ा जीव हो, फिर चाहे वो छोटा सा चींटी हो या बड़ा सा हाथी हो, अगर वो जीव है तो उसका जो निर्माण हुआ होगा, वो रचना जो हुआ होगा, वो किससे हुआ होगा? कोशिका से हुआ होगा। तो इसको हम बोलते हैं रचनात्मक इकाई। दूसरा है क्रियात्मक इकाई। दूसरा है जीवों की क्रियात्मक इकाई भी कोशिका है। इसका मतलब जीव अगर कोई भी काम करता है तो वो काम जीव ना करके उसकी कोशिका काम कर रही है। अगर इंसान सांस ले रहा है, कोई जीव सांस ले रहा है तो इसका मतलब सांस वो जीव नहीं ले रहा है, बल्कि उसकी कोशिका सांस ले रही है। अगर कोई भोजन कर रहा है तो वो इंसान भोजन नहीं कर रहा है, वो जीव भोजन नहीं कर रहा है, बल्कि उसकी कोशिका भोजन कर रही है। तो ये क्रियात्मक इकाई, कोई भी क्रिया हो रहा है तो वो इंसान ना करके वो कोशिका कर रहा है। कोई भी जीव जीव के शरीर में अगर कोई भी काम हो रहा है, कोई भी क्रिया हो रहा है तो उसकी इकाई कौन है? कोशिका। मतलब वो कोई क्रिया कहाँ पे हो रही है? कोशिका में। इसलिए बोला जाता है जीवों की रचनात्मक और क्रियात्मक दोनों ही इकाई कोशिका है। रचनात्मक इकाई का मतलब है जीवों की रचना जिस चीज से हुई है वो है कोशिका, और क्रियात्मक इकाई का मतलब है जीव जो भी काम करेगा वो काम करेगा कोशिका। जीवों के शरीर के अंदर में जो भी काम होगा वो जीवों के शरीर में ना होकर के कोशिकाओं में होगा। कहाँ होगा? कोशिकाओं में। इसके अगले हम पांच नंबर पॉइंट में देखते हैं कि कोशिका जब मिल जाते हैं बहुत सारे कोशिका एक जगह, तो कोशिका मिलकर के बनाते हैं उत्तक। कोशिका मिलकर के बनाएंगे उत्तक। पुनः बहुत सारे उत्तक जब मिल जाएंगे तब उत्तक मिलकर के बनाएंगे अंग। बहुत सारे उत्तक जब एक जगह मिल जाएंगे और वो मिलकर के बनाएंगे अंग। फिर जब बहुत सारे अंग मिलेंगे तो अंग मिलकर के बनाएंगे अंग तंत्र, अंग तंत्र। और फिर जब बहुत सारे अंग तंत्र भी मिल जाएंगे तो इससे बनेगा जीव, तब जीव का जाके निर्माण होगा। तो हम क्या देख रहे हैं कि कोशिका को इसलिए बोला गया था रचनात्मक इकाई क्योंकि कोशिका से ही कहीं ना कहीं जीव का निर्माण हो रहा है। कोशिका से पहले बना उत्तक, फिर उत्तकों के मिलने से बना अंग, अंगों के मिलने से बना अंगतंत्र, और अंगतंत्र के मिलने से बना जीव। किसी भी जीव की उत्पत्ति हुई है अंगतंत्र के मिलने से, अंगतंत्र बना है अंग के मिलने से, अंग बना है उत्तक के मिलने से, और उत्तक बना है कोशिकाओं के मिलने से। मतलब क्या है कि अगर कोशिकाओं को हटा दिया जाए तो ना तो उत्तक का निर्माण हो पाएगा, ना अंग बन पाएगा, ना अंगतंत्र बन पाएगा, ना जीव की उत्पत्ति हो पाएगी। इसीलिए बोला जाता है कि कोशिका क्या है? रचनात्मक इकाई है। अगला क्वेश्चन आता है कि जैविक क्रिया क्या है? जैविक क्रिया क्या होता है? तो पहली बात कि जैविक क्रिया जो है अंगतंत्र द्वारा होगी। जैविक, जो भी जैविक क्रिया होगा, जीवों के शरीर में जो भी क्रिया होगा वो एक अंग नहीं करेगा, बल्कि अंगतंत्र मिलकर के कोई भी काम को संपादन करेंगे। कोई भी काम अगर इंसान के शरीर में हो रहा है तो वो काम कोई एक अंग नहीं करेगा, बल्कि कई अंग से मिलकर के बना हुआ अंगतंत्र करेगा। इंसान अगर कोई भी काम करता है, कोई भी जीव कुछ भी काम कर रहा है, कोई भी जीव अगर कोई भी काम को करेगा तो वो काम उसके अंगों के द्वारा नहीं बल्कि अंगतंत्रों के द्वारा होगा। तो ये हम कभी नहीं बोलेंगे कि कोई भी काम किया जा रहा है तो हाथ से किया जा रहा है या सिर्फ पैर से किया जा रहा है। इसमें सिर्फ एक अंग नहीं बल्कि कई अंग भाग लेते हैं और कई अंग के मिलने से हम बोल सकते हैं अंगतंत्र काम को करता है।
अगला है कि जीव का अनुरक्षण करने वाली सभी क्रियाएं, जीव का अनुरक्षण, अनुरक्षण का मतलब क्या हो जाता है? जीव को जिंदा रखने वाली। अनुरक्षण का मतलब है जो पृथ्वी पर उसका रक्षण करे, जो उसके जिंदे रहने का अस्तित्व बनाए रखे, उसको हम बोलेंगे अनुरक्षण। तो जीव का अनुरक्षण करने वाली सभी क्रियाएं, जिन जिन काम के द्वारा जीवों का अनुरक्षण होता है, जीव जिंदा रह पाते हैं, उन सभी क्रियाओं को हम बोलेंगे जैव प्रक्रम। अब क्वेश्चन आ गया कि जैव प्रक्रम क्या है, तो अगर क्वेश्चन पूछा जाए जैव प्रक्रम क्या होता है, तो हम आंसर क्या देंगे कि जीव का अनुरक्षण करने वाली जितनी सारी क्रियाएं हैं उन सभी क्रियाओं को सम्मिलित रूप से जैव प्रक्रम कहा जा सकता है। तो जीवों का अनुरक्षण करने वाली कौन कौन सी क्रियाएं हैं? जैसा कि हम देखते हैं, अगर आदमी खाना पीना छोड़ दे तो वो क्या होगा, उसका अस्तित्व खत्म हो जाएगा। तो खाना पीना क्या है, जीवों का अनुरक्षण करने वाली चीज है। अगर सांस लेना छोड़ दे तो इंसान मर जाएगा, ये भी क्या है, अनुरक्षण करने वाली चीज है। तो जीवों के अस्तित्व को बनाए रखना ही अनुरक्षण कहलाता है। अनुरक्षण का मतलब है पृथ्वी पर रक्षण, अनुरक्षण का मतलब है धरती पर रक्षण। इंसान को अगर जिंदा रहना है, धरती पर रहना है, तो उन्हें कुछ क्रियाएं करनी होंगी, उनके शरीर में कुछ क्रियाएं होनी चाहिए, और यही क्रियाएं क्या कहलाती है, जैव प्रक्रम कहलाती है। जीव का अनुरक्षण करने वाली सभी क्रियाएं जैव प्रक्रम कहलाती है। अगला है कि ऊर्जा की आवश्यकता, ऊर्जा की आवश्यकता, जैविक क्रिया का संचालन, वृद्धि, टूट फूट करने से रोकना, यही काम होता है। ठीक है, तो हम देख लिए जैव प्रक्रम के बारे में। अब क्या है कि ऊर्जा की आवश्यकता शरीर को क्यों होती है, शरीर को ऊर्जा की आवश्यकता क्यों होती है? तो पहला काम है जैविक क्रिया के संचालन के लिए। अभी हम देखिए यहाँ पे जैव प्रक्रम मतलब कुछ क्रियाएं हो रही है, जैव प्रक्रम में क्या हो रही है, कुछ क्रियाएं हो रही है, इन्हीं क्रियाओं को जैव जैविक क्रिया बोला जाएगा। और इन क्रियाओं का संचालन मतलब इन क्रियाओं को चलाने के लिए ये क्रिया होते रहे, इन चीजों के लिए हमें ऊर्जा की आवश्यकता पड़ रही है। यानी कि जैविक क्रियाएं की संचालन के लिए हमें किसकी आवश्यकता पड़ गई, ऊर्जा की आवश्यकता पड़ गई। दूसरा है टूट फूट को रोकने के लिए, कि जीव का शरीर टूट फूट ना हो, इसको रोकने के लिए भी जैविक क्रिया की आवश्यकता है। अगर सांस नहीं लिया जाएगा तो इससे क्या हो सकता है, शरीर के कुछ हिस्से टूट फूट सकते हैं, जीव का कुछ अंग, कुछ शरीर टूट फूट सकता है, जैविक क्रिया सही ढंग से नहीं काम कर पाएंगी, इसलिए हमें जरूरत है ऊर्जा की। तो ऊर्जा की आवश्यकता दो चीजों के लिए होती है, एक जैविक क्रिया के संचालन के लिए, दूसरा टूट फूट को रोकने के लिए, और तीसरा एक काम होता है शरीर की वृद्धि के लिए। इन तीनों कामों के लिए हमें ऊर्जा की आवश्यकता होती है। अगला क्वेश्चन है पोषण क्या है? पोषण तो खाद्य पदार्थों से ऊर्जा प्राप्त करने की विधि पोषण कहलाती है। खाद्य पदार्थ का मतलब होता है खाने वाला पदार्थ, खाद्य पदार्थ का मतलब है खाने वाला पदार्थ। खाद्य पदार्थ से ऊर्जा प्राप्त करना ही करने की विधि पोषण कहलाती है। खाद्य पदार्थों से, यानी कि खाने वाला जो पदार्थ है उन पदार्थों से शरीर को ऊर्जा प्राप्त करवाने की विधि हमको पोषण कहलाएगी। तो पोषण हम समझ गए। अगला क्वेश्चन है कि श्वसन क्या होता है, श्वसन किसे कहते हैं? तो पोषण से जो हम प्राप्त किए हैं भोजन, वो खाना जटिल होता है, जटिल खाद्य पदार्थ होता है। जटिल खाद्य पदार्थ का मतलब है जटिल खाने वाला पदार्थ। जब हम पोषण किए तो खाद्य पदार्थ से ऊर्जा प्राप्त करना था ना, तो हम जो खाना खाए वो जटिल है। वो क्या है? जटिल है। और इस जटिल खाना को क्या करना है? सरल करना है। जटिल खाना को छोटे छोटे टुकड़ों में बनाना है, इसे छोटा साधारण बनाना है। तो हम क्या करेंगे? जटिल खाना का सरलीकरण करेंगे। जटिल खाना का सरलीकरण करेंगे। सरलीकरण में उपचयन अपचयन होगा। सरलीकरण करने के दौरान क्या होगा? उपचयन अपचयन अभिक्रिया होगा। और इस तरह से हम बोलेंगे कि श्वसन हुआ है। मतलब क्या? जटिल खाद्य पदार्थों को सरल खाद्य पदार्थों में बदलना ही श्वसन कहलाता है। जटिल खाद्य पदार्थों को सरल खाद्य पदार्थों में बदलना श्वसन कहलाएगा। अगला है उत्सर्जन किसे कहते हैं? उत्सर्जन जैविक क्रिया के फलस्वरूप कुछ अवशिष्ट पदार्थ बन जाया करते हैं। अवशिष्ट पदार्थ कहने का मतलब है कुछ ऐसे पदार्थ शरीर में निर्माण हो जाते हैं जब जैविक क्रिया होती है। बताएं कि जैविक सारे जैविक क्रियाएं बहुत सारी होती है। ये सभी क्रियाएं जब शरीर में कोशिका में होंगी तो उस टाइम में क्या होगा, इस क्रिया के साथ साथ कुछ चीजें तो लाभदायक बनेंगी शरीर के लिए, साथ में कुछ चीजें ऐसी बन जाएगी जो शरीर के लिए या तो हानिकारक होंगी या फिर शरीर के लिए उस, उसका कोई उपयोग नहीं होगा, अनुपयोगी होगा। तो जो भी हानिकारक हो या अनुपयोगी हो, उस टाइप के पदार्थ को शरीर से बाहर निकालना, उस टाइप के पदार्थ को शरीर से बाहर निकालना उत्सर्जन कहलाता है। तो अनुपयोगी और हानिकारक पदार्थों को शरीर से बाहर निकालना ही उत्सर्जन कहलाता है। और ये पदार्थ बनेगा कब? जब जैविक क्रियाएं होंगी कोशिका में या शरीर में तब। अगला क्वेश्चन है सजीव, कि सजीव किसे कहेंगे? तो पहला तो हम सजीव और निर्जीव में अंतर देखे थे कि अनुविन्यास इसके बीच का अंतर है। अगला है सजीव किसे कहेंगे? तो जो पोषण कर सके, जो पोषण कर सके, पोषण का मतलब क्या है? जो खाना खा सके। दूसरा है जो श्वसन कर सके, श्वसन का मतलब क्या है? जो सांस ले सके। यहाँ हम पढ़े श्वसन क्या होता है, जटिल भोज्य पदार्थों से उसको सरल भोज्य पदार्थों में बदलना ही श्वसन कहलाता है, तो जो श्वसन कर सके। तीसरा है जो परिवहन कर सके, जो परिवहन कर सके, जिसमें उत्सर्जन हो, जो जनन कर सके, जो इसमें नियंत्रण करने का सामर्थ्य हो और जो उत्तेजनशील हो, उसे हम बोलेंगे सजीव। तो अब अगला क्वेश्चन क्या आ गया कि सजीव क्या है, तो हम आंसर क्या देंगे? सजीव वो होगा जिसमें पोषण होगा, जो श्वसन कर सके, परिवहन कर सके, उत्सर्जन कर सके, जनन कर सके, नियंत्रण कर सके और जिसमें उत्तेजना हो। जिनमें ये सारी क्वालिटियां होंगी उनको हम क्या बोलेंगे कि ये सजीव है। ये सारी क्वालिटियां जिनमें होंगी उन्हीं को हम क्या बोलेंगे? सजीव है। अगला क्वेश्चन यही है कि जीवन संबंधित क्रियाओं को सुचारू रूप से चलाने के लिए दो चीजों की आवश्यकता होती है। अब जीवन संबंधित क्रियाएं यानी कि जैव क्रियाएं जिनके बारे में हम इस चैप्टर में पढ़ रहे हैं कि जैव क्रिया को अगर सही रूप से करना है, जैव क्रिया अगर सही ढंग से कराना है हमें, तो हमें दो चीजों की आवश्यकता होगी। पहली चीज होगी कि ऊर्जा की आवश्यकता होगी, जो दूसरा है कि जीव द्रव्य का निर्माण। पहला ऊर्जा की आपूर्ति होनी चाहिए, पहले शरीर में हर एक कोशिका में ऊर्जा की आपूर्ति होनी चाहिए, और दूसरा क्या है कि जीव द्रव्य का निर्माण भी होना चाहिए। ये दो चीजें जो है हमारे शरीर के लिए आवश्यक है, जैविक क्रियाओं के लिए आवश्यक है। अगर ये दो चीजें नहीं मिल पाएंगी तो जैविक क्रिया सही ढंग से नहीं हो पाएगा। अब देखते हैं जीव द्रव्य से क्या होता है। ये जीव द्रव्य से क्या होता है, ऊर्जा के बारे में तो हम विस्तार से पढ़ेंगे अगले चैप्टर में, जो कि श्वसन चैप्टर होगा। अभी हम देखते हैं कि जीव द्रव्य के बारे में क्या बोला गया है। जीव द्रव्य से शरीर में वृद्धि होती है। अगर शरीर में वृद्धि चाहिए तो जीव द्रव्य होना होगा। अगर जीव द्रव्य नहीं होगा तो अगर बच्चा छोटा है तो वो छोटा ही रहेगा, बड़ा नहीं हो पाएगा, उसके शरीर में वृद्धि नहीं होगी। अगर शरीर में वृद्धि होना है तो उसके लिए जीव द्रव्य का निर्माण आवश्यक है, उसके लिए जीव द्रव्य का निर्माण आवश्यक है। दूसरा है टूटे फूटे ऊतक की मरम्मत। अगर कहीं चोट लगने से या किसी आंतरिक दुर्घटना से या किसी भी का वजह से अगर शरीर में कुछ टूट फूट हुआ है, कोई अंग या कोई कोशिका अगर टूट फूट हुआ है, तो उसकी मरम्मत के लिए हमें जीव द्रव्य की आवश्यकता पड़ेगी। अगर जीव द्रव्य नहीं होगा तो टूटे फूटे ऊतकों की मरम्मत नहीं हो पाएगी। तो दो चीजों के लिए हमें क्या देखें कि हमें दो चीजों की आवश्यकता होगी, एक ऊर्जा की आपूर्ति, दूसरा है जीव द्रव्य का निर्माण। तो ये दोनों। अगला है भोजन का पोषक तत्व इन दोनों काम को पूरा कर देता है। पहला काम क्या था, ऊर्जा की आपूर्ति, और दूसरा था जीव द्रव्य का निर्माण। अगर भोजन पोषक तत्व वाले आप ले रहे हैं, भोजन आप ढंग का कर रहे हैं जिसमें पोषक तत्व भरपूर मात्रा में है, तो इससे क्या होगा, आपकी दोनों ही जरूरतें पूरी हो जाएगी। पहली जरूरत क्या, जीव द्रव्य का निर्माण, तो भोजन से आपका जीव द्रव्य का निर्माण भी हो जाएगा, और दूसरा है ऊर्जा की आपूर्ति। तो अगर आप ऐसा करते हैं, अच्छा भोजन करते हैं, पौष्टिक आहार लेते हैं, तो उससे आपके शरीर में ऊर्जा की भी आपूर्ति बनी रहेगी। ये दोनों काम हो जाएगा भोजन से। अगला है पोषक तत्वों को ग्रहण कर उसे उपयोग करने की विधि ही पोषण कहलाती है। पोषण कहते किसे हैं? पोषक तत्व तो हम समझ गए, पोषक तत्व तो समझ गए ना, जो भोजन करते हैं उससे पोषक तत्व होता है और उससे हमारे शरीर की वृद्धि भी हो जाएगी, टूटे फूटे की मरम्मत भी हो जाएगी। अब है कि पोषक तत्व, पोषण क्या है, पोषण क्या है? तो पोषक तत्व को ग्रहण कर उसे उपयोग करने की प्रक्रिया ही पोषण कहलाती है। तो जब हम भोजन में पोषक तत्व को हम क्या करेंगे, ग्रहण करेंगे, भोजन में पोषक तत्व होगा तो उसे क्या करना है, ग्रहण करना है। जब पोषक तत्व को ग्रहण करेंगे तो शरीर उसका उपयोग करेगा। तो पोषक तत्व को ग्रहण करना और उसका उपयोग करना ही पोषण कहलाता है। क्या कहलाता है? पोषण कहलाता है। तो पोषण भी हम समझ गए। अब जानते हैं कि पोषण की कितनी विधियां हैं।
अगला क्वेश्चन है कि पोषण की कितनी सारी विधियां हैं, तो हम बोलेंगे मुख्य रूप से पोषण की सिर्फ और सिर्फ दो ही विधियां हैं। मुख्य रूप से पोषण की सिर्फ और सिर्फ दो विधियां हैं, एक है स्वपोषण, दूसरा है परपोषण। ये दोनों क्या है? पोषण की विधियां हैं, पोषण की विधियां हैं। पोषण क्या था कि भोजन को, पोषक तत्व को शरीर में डालना ही और उसका शरीर का उपयोग करना ही पोषण कहलाया था। तो हम समझे कि पोषण कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के, एक होते हैं स्वपोषण और दूसरा होता है परपोषण। ठीक है, अब स्वपोषण और परपोषण से आगे क्या डिटेल है इसको हम अगले वीडियो में देखेंगे। ये पार्ट वन है और तीन पार्ट में हम इस चैप्टर को कवर करने वाले हैं और फुल डिटेल के साथ। तो इससे ज्यादा ना तो आपका ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन आ सकता है, ना सब्जेक्टिव में कुछ पूछा जा सकता है। ये फुल टू फुल हम कवरेज लेके चल रहे हैं class-10 वालों के लिए, मैट्रिकुलेशन।